सलमान की फिल्म अंतिम की बढ़ी सुनामी, हर दिन कमाई में हो रहे हैं बड़े उच्छाल काफी लंबे समय के बाद सलमान खान ने अपनी मोस्ट अवेटिट फिल्म अंतिम को ठीटरो में रिलीस कर दिया है इस फिल्म ने रिलीस होते ही काफी धीमी शिरुवात की है ये धीमी शुरुवात का मतलब ये नहीं कि दर्शकों को ये फिल्म पसंद नहीं आई आपको बताना चाहेंगे कि ये फिल्म को काफी positive reviews मिल रहे हैं और दर्शकों को ये फिल्म काफी भा भी रही है यहाँ तक कि critics ने इस फिल्म को काफी अच्छी फिल्म करार दी है सलमान ने कोविड के बाद फियेट्रों में नॉन हॉलिडे के दिनों में फिल्म को रिलीज कर कमाई की है वो काफी अच्छी कमाई की है अगर एक उधारण की तौर आपको बता दे तो हाल ही में सलमान की फिल्म की रिलीज से एक दिन पहले जॉन इब्राहिम ने भी अपनी फ आईए अब हम आपको बताते हैं कि सल्मान की फिल्म अंतिम ने पिछले दो दिनों में कितने करूडों का कलेक्शन किया है फॉर्स डे सल्मान खान ने 4.75 करूड रुपए का कलेक्शन कर एक अच्छी ओपनिंग अपने नाम की है दूसरे दिन सल्मान ने 5.50 करूड रुपए का कलेक्शन किया है जो फॉर्स डे की कलेक्शन की तुल्ला में काफी अच्छा कलेक्शन है बता दे कि आज हॉलिडे है और सल्मान की फिल्म को रिलीस हुए आज 3 दिन है और तीसरे दिन सुभा के थियेट्रों में जो भीड देखने को मिली है वो पिछले दो दिनों की तुल्ला में काफी अच्छी है और कयास लगाय जा रही है कि सल्मान खान हॉलिडे के दिन पर बंपर कमाई करेंगे तो दोस्तो आपका क्या अंदाजा है अंतिम फिल्म के तीसरे दिन के कलेक्शन को लेकर वो हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट कर जरूर बताएं